हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त Abdul kurad. तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये महिंद्रा बी दो सौ पचहत्तर B I M K M Bhoomiputra. तो दोस्तों ये ट्रैक्टर में समस्या ये है कि ये ट्रैक्टर जब भी जुताई में काम करता है तो उसका जो भी एप्लीमेंट, हल, कल्टीवेटर, जो भी गहरी जुताई वाला एप्लीमेंट लगा है, वो जुताई के दौरान क्या करता है कि पूरा का पूरा एप्लीमेंट कभी ज़मीन में धंस जाता है तो कभी बिल्कुल ज़मीन के सतह पे चलता रहता है। तो आखिर ऐसा होने की वजह क्या है और ये समस्या को हम कैसे ठीक कर सकते हैं? वजह बिल्कुल छोटी है, वीडियो को आप एंड तक देखना। तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों, आपको करीब से दिखाता हूँ कि इसमें हो क्या रहा है और ये ठीक करने के बाद किस तरह से काम करता है। तो अगर आप किसान हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये वजह छोटी है, ये खुद अपने घर पे स्वयं अपने हाथों से ये काम आप खुद भी कर सकते हैं बिना लागत के। तो ऐसे मज़ेदार वीडियो को देखना लाजमी और ज़रूरी है, आगे आपकी मर्जी। और हाँ, लाइक नहीं किया तो लाइक करें और हो सके इतना हमारे और किसान भाइयों में शेयर करें। तो चलो मैं कैमरा नज़दीक लेके आपको दिखाता हूँ कि उसमें समस्या किस तरह से है और इसको हमें चुटकियों में ठीक कैसे करना है। वीडियो में एंड तक बने रहना। हाँ तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ट्रैक्टर स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि उसमें समस्या है क्या। तो सबसे पहले हमें ट्रैक्टर को न्यूट्रल कर लेना है और हमने ट्रैक्टर को स्टार्ट कर लिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो ये है इसका पी सी यानी पोजीशन कंट्रोल लीवर, इससे हमने हाइड्रोलिक को उठा लिया। देख सकते हैं बाखूबी बाखूबी ये बिल्कुल इजीली काम करता है। और ये डाउन किया, ये डाउन भी हो रहा है। और ये है इसका D C lever draft position, कि हमें ड्राफ्ट को कितना सेट करना है, यानी ये वाले लीवर से हम जो भी जुटाई करते हैं उसकी गहराई इससे नियंत्रण किया जाता है कि हमें कितनी गहराई चाहिए, कम चाहिए ज़्यादा चाहिए। तो आपको अगर कम गहराई चाहिए तो जितना आप इसको पीछे की ओर हटाओगे, देखो यहाँ पे नंबर लिखा है, बिल्कुल इस तरह से इसको एक एक दो दो एम एम हटा के हमें सेट करना होता है। जहाँ पे आपकी गहराई सेट हो जाती है जितनी आपको चाहिए, जहाँ पे आपका ट्रैक्टर बिल्कुल फ्री चलता है वहाँ पे इसको सेट कर देना होता है। कहने का मतलब जितना इसको पीछे लेके जाओगे ट्रैक्टर गहरी जुटाई नहीं करेगा, जुटाई कम करेगा, है ना, बिल्कुल ऊपर की ओर आएगा। और जैसे जैसे आप इसको नीचे लाओगे ये ज़मीन में धंसता जाएगा, यानी ज़मीन गहरी जुटाई करेगा। तो गहरी जुटाई के लिए हमें हो सके इतना इस तरह से जितना आगे लाते हैं उतना गहरी जुटाई होती है, और जितना आप इसको इसे पीछे की तरह लेके जाओगे गहरी जुटाई नहीं करेगा, जुटाई कम करेगा, है ना, बिल्कुल ऊपर ऊपर चलेगा ये। तो ऐसे तो ये इतने में काम करना चाहिए यहाँ पे, है ना, यहाँ पे ये काम करता है मिडल में।
तो अभी इसमें हो क्या रहा है दोस्तों कि ये ट्रैक्टर बिल्कुल भी गहरी जुताई नहीं करता है, कभी कभी बहुत ज़्यादा ज़मीन में लगता है तो कभी बिल्कुल भी नहीं। तो मैं पीछे से आपको दिखाऊं। हाँ तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका ये जो ड्राफ्ट सेंसर लीवर लगा है पूरा, ये यहाँ से कनेक्ट है। ये वाला जो लीवर है ड्राफ्ट सेंसर लीवर, ये यहाँ से कनेक्ट है और ये यॉर्क के साथ में इस तरह से ये काम करता है पूरा वर्किंग। तो इसमें हुआ क्या है दोस्तों कि यहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा प्ले है, जैसा कि आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा फ्री प्ले है। तो अब क्या होगा, जैसा मैंने बताया कि ये जो हमारा डी सी लीवर है वो बिल्कुल इस तरह से मिडल से काम करना चाहिए, है ना। ये काम तो करता है, देख सकते हैं यहाँ पे पूरा उठाने के बाद, लेकिन इसका जो ड्राफ्ट का सेंसिंग है यहाँ मिडल में रख के हमें करना होता है। जितना हम पीछे लेंगे ट्रैक्टर गहराई कम लेगा और जितना हम आगे करेंगे ट्रैक्टर गहराई ज़्यादा लेगा, यानी हमारा जो भी एप्लीमेंट है ज़मीन में पूरा धंस जाएगा। तो यहाँ पे यही सिस्टम हो रहा है कि इस जगह पे अगर सेट करते हैं हमारे किसान भाई मिडल में, जहाँ पे इसको होना चाहिए, यहाँ पे सेट करके जुताई करते हैं, तो यहाँ पे प्ले होने की वजह से होता क्या है दोस्तों, हल्का दबाव जैसे कि ये दिया इसने उठा लिया, जैसा कि आप देख सकते हैं ये एप्लीमेंट है ना हाइड्रोलिक, हल्के से दबाव से, केवल इतना दबाव है देखो, और इसने उठा लिया। तो जब इतने हल्के से दबाव से उठाएगा तो क्या होगा कि हमारा एप्लीमेंट जमीन में धसेगा ही नहीं, पूरी गहराई नहीं लेगा, बिल्कुल जमीन की जमीन की सतह पे चलता रहेगा, कुछ ऐसे देख सकते हैं। अब इसी के चक्कर में क्या करते हैं किसान भाई, चाहे कि चलो हम इसको और गहरी जुताई करवाते हैं तो पूरा लीवर नीचे की ओर लेके चले जाते हैं, पूरा डाउन करते हैं। डाउन करने के बाद क्या हो जाता है दोस्तों, ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये जाएगा। हाँ, तो इस तरह से यहाँ हमारी टॉपलाइन काम करता है। अब देखो यहाँ पे कितना दबाव डालना पड़ता है, है ना। अब मैं थोड़ा इसको और पीछे लेता हूँ, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कितना दबाव दिया, यहाँ पे काम नहीं कर रहा है ये। और जैसे मैंने उसको मिडल में लिया तो देख सकते हैं यहाँ पे ये इतना दबाव देख सकते हैं, यहाँ पे ये सिस्टम है ड्राफ्ट सेंसिंग का। कहने का मतलब ये हल्के से दबाव में उठ जाता है, और अगर हमने इसको डाउन कर दिया तो कितना भी बल लगा लो, यहाँ पे देख सकते हैं ये काम नहीं करता है। इस वजह से ये कभी गहराई ज़्यादा लेता है। जैसे कि कहने का मतलब ये है दोस्तों कि ये हमारी मर्जी से काम नहीं करता है। ट्रैक्टर को पहले बंद करो, मैं हमारे दर्शक भाइयों को अच्छे से समझाऊं। तो दोस्तों इसको हमें ठीक करना है तो सबसे पहले हमें इसका सीट निकालना होगा, है ना। सीट निकाल लेने के बाद हमें ये पूरा जो यॉर्क है, इसको झूला भी बोलते हैं, इसको हमें निकालना है। तो यहाँ पे अट्ठाईस नंबर का दो नट लगा है, इसको हमें खोलना है।
दोस्तों इसमें ये जो यहाँ पे स्प्रिंग है, इसका स्प्रिंग टूट चुका है। बाहर जो छोटा वाला स्प्रिंग होता है वो टूट चुका है, तो टूटने की वजह से उसमें प्ले आ गया है। तो चलो इसको हमें खोलना है। तो यहाँ साइड में दो तेरह नंबर के बोल्ट है, इसको खोल के हम ये पिन को भी निकालेंगे और ये वाला भी निकालेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहे, हम इसको कैसे खोलते हैं वो भी आपको बताते हैं। चलो इसका सीट निकाल लो और ये वाला भी खोल लो। हाँ तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे जो इसका लॉक नट लगा है इसको हमें खोलना है। तो यहाँ पे अट्ठाईस नंबर का नीचे की ओर हमें फिक्स पैनल लगाना है और अगर आपके पास में गन वगैरह नहीं है तो इस तरह से अट्ठाईस नंबर के रिंग पैनल से भी आप इसको इस तरह से खोल सकते हो, है ना। तो मेरे पास में तो गन है तो मैं गन का यूज़ करूँगा। तो इस तरह से हम इसको खोल लेना है। ये ऊपर वाला नट खुल गया, उसके बाद ये नीचे वाला नट है इसको भी हमें खोल लेना है। तो कुछ इस तरह से ये खुल गया है ना। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, तो इसमें ऐसे ऑयल वगैरह कुछ लगा दो ताकि आसानी से खुल जाए। कई बार ये क्या है, बहुत हार्ड होने की वजह से पूरा लिप कवर भी खोलना पड़ता है। तो इस तरह से हम इसको टाइट करना है। देख सकते हैं मेरा स्क्रू ड्राइवर किस ओर चल रहा है। जैसे जैसे हम इसको टाइट करेंगे ना, ये अंदर की ओर जाएगा ऐसे, और खोलेंगे तो ये ऊपर की ओर आएगा। देख सकते हैं ये बाहर आ रहा है, इसका मतलब ये टाइट हो रहा है जब खोलते हैं। इसमें ये सिस्टम उल्टा है ना, तो जैसे हम इसको टाइट करेंगे ये खुल रहा है। तो हम इसको इस तरह से टाइट करते जाना है, टाइट करते जाना है। तो इस तरह से इसको हमें खोलना होता है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, ये साइड में जो तेरह नंबर के बोल्ट है इसको हमें खोलना है। तेरह का चाबी लाओ जल्दी। तो ये दो तेरह नंबर के बोल्ट खोलेंगे ना तो ये पिन निकल जाएगा और ये पूरा का पूरा योक बाहर आ जाएगा। तो इस तरह से तेरह नंबर का रिंग चाबी ले लो और यहाँ से इसको इस तरह से खोल लेना है। तो कुछ इस तरह से ये तेरह का बोल हमें खोल लेना है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाला। और उसके बाद इसका ये पट्टी जो लॉक करके रखता है पिन को, वो हमें निकाल लेना है। और ये कुछ इस तरह से आसानी से इसका पिन बाहर निकल जाता है। तो देख सकते हैं इस तरह से ये पिन, और उसके बाद ये पूरा योक कुछ ऐसे बाहर निकल जाएगा। और उसके बाद हमें इसको ऐसे खोलना है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि ये रॉड नीचे की ओर गिर ना जाए।
तो जैसे जैसे हम इसको टाइट करेंगे, जैसा मैंने बताया, ये खुलेगा, है ना। और इसको हमें सावधानी से खोलना है कि हमारा रॉड नीचे ना गिर जाए, नहीं तो फिर पूरा लिप कवर खोलना होगा। तो इसको मैं पूरा बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि अभी देख सकते हैं कि हमने इसको खोल लिया है। ये वाला नट ऐसे निकल जाएगा और ये इसमें एक वॉशर होता है। और देख सकते हैं दोस्तों, ये स्प्रिंग तीन हिस्सों में बढ़ गया है, है ना। ये पूरा एक दो तीन, अरे चार हिस्सों में टूटा है यार, चार पांच हिस्से हो गए हैं इसके, देख सकते हैं यहाँ पे। और ये रोड को हमें पकड़ के रखना है ताकि अंदर गिर ना जाए, कुछ ऐसे। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये स्प्रिंग का क्या हाल है, है ना, पूरा का पूरा। तो ये वजह है जिसकी वजह से ये ट्रैक्टर ठीक से काम नहीं कर रहा है। जैसे कि कभी-कभी एप्लीमेंट गहराई ले रहा है, कभी नहीं ले रहा है, यानी उसका जो ड्राफ्ट लीवर है इसी के चलते ठीक से काम नहीं करता है। लो इसको रखो इधर साइड में। तो अभी हम इसमें नया स्प्रिंग लगाना है, देख सकते हैं दोस्तों अभी ये। तो सबसे पहले हमें इसका ये वाला वॉशर लगाना होता है, है ना। इसके बाद उसका स्प्रिंग लाओ, नया स्प्रिंग कहाँ है? तो देख सकते हैं अभी ये नया स्प्रिंग। उसके बाद उसका ऐसे ये वाइसर लग जाता है और इसके साथ में इस तरह से ये रबर बूट होता है, यहाँ पे ये रबर बूट हमें लगाना होता है ऐसे, लेकिन ये ख़राब हो चुका है और हमने देखा तो ये अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं है। जब मिल जाएगा तब हम इसमें इस तरह से खोल के लगा लेंगे। देख सकते हैं अभी ये उसका रबर, ये रबर लगाना ज़रूरी है, लेकिन फ़िलहाल अभी ये मिल नहीं रहा है, तो इसको हम बाद में भी लगा सकते हैं, केवल इस तरह से इसको खोल के। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, जैसे हमने इसको खोला इसी तरह से फिर हमें इसको टाइट कर लेना है कुछ ऐसे। तो मैंने आपको आगे बताया था कि जैसे हम इसको टाइट करेंगे ये खुलेगा, जब हम इसको खोल रहे हैं देख सकते हैं इस तरह से हम स्क्रू को खोलेंगे ये टाइट होगा।
तो चलो मैं इसको जल्दी से पूरा टाइट कर लेता हूँ। उसका जैसा हमने ये इसका यॉर्क वगैरह जो निकाला ये वाला, इसको भी हमें इस तरह से यहाँ पे फिटिंग करके उसका पिन वगैरह लगा के इसको टाइट करना है। तो जल्दी से मैं इसको टाइट कर लेता हूँ, है ना। लो, इसको साफ कर लो। हाँ तो दोस्तों हमने इसको लगा लिया है, देख सकते हैं अभी यहाँ पे प्ले है, यहाँ पे बिल्कुल भी प्ले नहीं होना चाहिए, है ना। तो अभी हमने इसलिए प्ले रखा है कि इसका ये जो यॉर्क है आसानी से यहाँ पे फिट हो जाए। मैं थोड़ा और करीब से दिखाने की कोशिश करूँ। लाओ वो उसमें ग्रीस लगाए। तो इस तरह से दोस्तों, और ये सब चीज़ें भी देखनी होती है। अगर ये ज़रूरत से ज़्यादा कट गया है, यहाँ से ज़रूरत से ज़्यादा अगर ये कटता है तो ये भी नया डालना होता है, लेकिन ये अभी फ़िलहाल ठीक है। लाओ, तो इस तरह से इसमें ग्रीस लगा के हमें, और ये कुछ आसानी से फिट हो जाता है जैसे हमने निकाला, देख सकते हैं। और उसके बाद इसका ये पट्टी और हमने जो तेरह का बोल्ट खोला था इसको हमें यहाँ पे लॉक कर लेना है, है ना। तो इसको हम जल्दी से फिट करते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये तेरह नंबर का बोल्ट फिट कर लेने के बाद इसको यहाँ पे लॉक करना होता है, इसको भी हम लॉक कर लेंगे। तो अभी देख सकते हैं दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है ना, तो अब हमें यहाँ पे बिल्कुल भी प्ले नहीं रखना है, ये ज़रूरत से ज़्यादा प्ले है। तो जैसे जैसे हम इसको खोलेंगे कुछ ऐसे देख सकते हैं यहाँ पे प्ले कम होगा, और यहाँ पे हमें बिल्कुल भी प्ले नहीं रखना है, कटी हल्का, है ना। अभी भी बहुत ज़्यादा प्ले है। जितना जितना हम इसको स्क्रू को खोलेंगे ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे प्ले कम हो जाएगा, देख सकते हैं अभी ये पहले बहुत ज़्यादा प्ले था ना, कम से कम प्ले यहाँ पे बिल्कुल ना के बराबर, देख सकते हैं अभी ये वाला केवल इतना प्ले रखना है हमें यहाँ पे। पहले आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा प्ले था, अब देख सकते हैं अभी थोड़ा और है। हाँ, तो इस तरह से यहाँ पे बहुत ही कम प्ले रखना है हमें। हाँ, अब ये काफ़ी बल लगाना पड़ेगा, हाँ ऐसे, हाँ देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल कटी हल्का प्ले है। उसके बाद जैसे हमने ये ऊपर वाला नट, इसका जो लॉक नट है इसको लगाना ज़रूरी है, इसको भी हम अच्छे से टाइट कर लेंगे। लो गन, उसके बाद ये वाला इसका लॉक नट, तो इस तरह से इसको लॉक कर लेना है ताकि ये कभी खुल ना जाए, कुछ ऐसे, है ना। तो अभी देख सकते हैं, पहले आपने देखा होगा यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्ले था, अब देख सकते हैं काफ़ी दबाव देना पड़ता है और ये वाला प्ले बिल्कुल ख़त्म। तो चलो अब हम ट्रैक्टर स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। चलो ट्रैक्टर को स्टार्ट करो और दर्शकों को दिखाओ। लाओ वो पिन। तो यहाँ पे इस तरह से हमें एक पिन डाल देना है और ये वाला लीवर देख सकते हैं, पीसी लीवर बिल्कुल डाउन है और इसको हमने यहाँ पे रखना है मिडल में, है ना। यहाँ से हम देखेंगे। चलो स्टार्ट करो। देख सकते हैं दोस्तों, पहले आपने देखा होगा यहाँ पे हल्का दबाव देने से ये उठ रहा था, लेकिन अब देख सकते हैं ये पूरा का पूरा बल दे दिया, मिडल में है। देख सकते हैं अब काफ़ी दबाव देना पड़ता है, जैसा कि देख सकते हैं अब इसने उठाया है ना। और जैसे जैसे हम इसको पीछे लेंगे उसमें सेंसिंग की क्षमता बढ़ जाएगी, यानी ज़मीन में गहराई कम लेगा। देख सकते हैं यहाँ पे किया, अभी ये हल्के दबाव में उठा लेगा, देख सकते हैं, है ना। और पहले आपने देखा होगा यहाँ पे भी ये काम कर रहा था, यहाँ पे भी काम कर रहा था, यहाँ पे जाने के बाद बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। तो हम यहाँ पे लेके देखते हैं, देख सकते हैं अभी बिल्कुल इजीली, है ना। इसको हम पूरा भी नीचे लेके चले जाएंगे। अब देखते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे, है ना। तो अब ये बिल्कुल यहाँ मिडल से काम करेगा जहाँ पे हमें इसको करवाना है। देख सकते हैं ये मिडल में रखा है और अब ये ऐसे दबाव देने से बिल्कुल इजीली काम करेगा। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया, है ना। ट्रैक्टर को बंद करो।
हाँ तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये समझाने का तरीका पसंद आया होगा और मैं आशा करता हूँ कि आप बहुत ही आसानी से ये ड्राफ्ट सेंसर रोड का सेटिंग समझ गए होंगे कि इसको कैसे सेट करना होता है, यहाँ पे कितना प्ले रखना होता है। तो अब ये ट्रैक्टर जुताई में मक्खन की तरह बिल्कुल नए की तरह काम करेगा। और हाँ दोस्तों, ये ठीक से सेटिंग ना होने से ट्रैक्टर में बहुत से नुकसान भी होते हैं, जैसे इसका टायर स्लिप होने लगता है, डीजल की खपत भी बढ़ जाती है। ये छोटी छोटी वजहें होती है जिसको हमें कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये मेरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको भी लाइक करें और हो सके इतना हमारे किसान भाइयों में शेयर करें। तो चलो दोस्तों, हम जल्दी मिलेंगे इससे भी अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।